करेले की सबजी बनाने के लिए आधा किलो करेले को स्लाइस करे। उसमें एक चम्मच नमक, आधा चम्मच हल्दी और लेमन जूस डाल कर मिक्स करे। इसे 15 मिनिट रेस्ट करने के लिए रखे। 15 मिनिट बाद इन करेले को निचोड ले। करेले को चार चम्मच ओयल में पांच मिनिट तक शालो फ्राइ करें और एक प्लेट में निकाल ले बचे हुए तेल में आधा चम्मच जीरा, एक चौथाई चम्मच कलॉंजी, आधा चम्मच सौप, थोड़े मेथी दाने और दो पिंच हिंग डालकर मिक्स करें उसमें तीन बारी कटे प्यास डालकर पकाले दो हरी मिर्च और अद्रक लसुन का पेस्ट डाले सभी चीज भूनने के बाद उसमें करेले मिक्स करें इसमें एक चम्मच लाल मिर्च, दो चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच जीरा पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला, स्वादानुसार नमक और आधा चम्मच हल्दी डालकर मिक्स करें धक्कन रटकर तीन से चार मिनट तक पकने दे और बीच बीच में हिलाते रहे करेले की सबजी तयार है और आपके लिए पारुल जी का एक मेसज है अगर आपको मेरे वीडियोज अच्छे लगते हों तो प्लीज वीडियो को लाइक, शेर और आपके अपने चैनल को विद्परण को सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूले ऐसे ही रेसिपीज के लिए विधर्ब बाइट को सब्सक्राइब करें